नमस्कार, मैं आलोक सिंह आज आप लोगों के साथ Human Anatomy Physiology का एक चैप्टर द HumanCells के बारे में कुछ जानने, कुछ समझने की कोशिश करेंगे। आज का टॉपिक हमारा है ProkaryoticCells, कि ProkaryoticCells को हम किस तरह से डिफाइन करेंगे, ProkaryoticCells क्या होते हैं और इनका क्या स्ट्रक्चर है। इस टॉपिक को समझने से पहले थोड़ा सा हम लोग पिछले क्लास के टॉपिक्स को रिवाइज करते हैं ताकि आज का ये टॉपिक हमें समझने में थोड़ी आसानी हो। क्विक रिवीजन कर लेते हैं। पिछली क्लास में हम लोगों ने सेल के डेफिनेशन के बारे में जानने की कोशिश की थी कि सेल को हम, लिविंग बॉडी के Cells को हम किस तरह से डिफाइन करेंगे और ये सेल कितने टाइप्स की होती हैं। सेल का डेफिनेशन ये बताया गया था कि cell is structural and functional unit of life, और हम लोग इन Cells को दो ग्रुप में, दो क्लासेस में या दो टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक को कहते हैं ProkaryoticCells और दूसरे को हम लोग कहते हैं Eukaryotic Cells. Prokaryotic Cells का डेफिनेशन एंड Eukaryotic Cells का डेफिनेशन भी हम लोगों ने पिछली क्लास में डिटेल में स्टडी किया था। आज इसे फिर से रिवाइज कर लेते हैं कि ProkaryoticCells किसे कहेंगे। कोई भी लिविंग बॉडी का Cells जिसके अंदर nucleus नहीं है, हम उन Cells को कहते हैं these are the prokaryotic cells. और कोई भी लिविंग बॉडी का Cells जिसके अंदर nucleus पाई जाती हैं उसको हम लोग कहते हैं इट इज Eukaryotic Cells. आज हम लोग एक टॉपिक ProkaryoticCells के स्ट्रक्चर के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, कुछ जानकारी हासिल करने की कोशिश करेंगे। चलिए आज का क्लास हम लोग शुरू करते हैं structure of the prokaryotic cells. जब हम ProkaryoticCells के स्ट्रक्चर के बारे में जानकारी हासिल करते हैं तो वहाँ पर यह बताया जाता है कि ProkaryoticCells के अंदर थ्री पार्ट्स होंगे या उनके उनके अंदर जो भी सेलुलर कंस्टिट्यूएंट्स हैं उनको हम लोग थ्री पार्ट्स में या थ्री ग्रुप में डिवाइड करते हैं।
एक हम लोग नाम देते हैं प्रोटोप्लाज्म, सॉरी Plasma membrane, दूसरे को हम लोग कहेंगे cytoplasm और तीसरे को हम लोग कहेंगे डीएनए। क्या क्या नाम दिया गया? Plasma membrane, cytoplasm and DNA. Plasma membrane क्या होता है ये हम लोगों ने पिछली क्लास में जान लिया था। cytoplasm क्या होता है ये भी हम लोग पिछले क्लास में इसके बारे में जानकारी हासिल कर ली थी। तो ये जो ProkaryoticCells हैं, इस ProkaryoticCells में जैसा आप डायग्राम में देख रहे होंगे कि ProkaryoticCells की जो डायग्राम है इसके अंदर एक Plasma membrane है। Plasma membrane का मतलब क्या हुआ कि ये जो आउटर सरफेस है, ये जो सरफेस बन रही है, जो कवरिंग बन रही है, जो सेल की जो आउटर कवरिंग है, उस कवरिंग का हम लोग नाम देते हैं इट इज Plasma membrane. और इसी Plasma membrane के अंदर cytoplasm पाई जाती है। मीन्स ये जो स्पेस आप देख रहे हैं ये सारी स्पेस हमारी है, दीज आर द cytoplasm. और इसी cytoplasm के बीच में एक स्ट्रक्चर पाई जाती है जिसे हम लोग कहते हैं इट इज डीएनए। हम सभी को मालूम है कि ProkaryoticCells में nucleus नहीं होता और nucleus के जगह पे न्यूक्लियर मटेरियल होती है, दैट इज द डीएनए, और इसके ऊपर किसी भी तरह का कोई मेम्ब्रेन या कोई कवरिंग नहीं होगा। तो अब हम लोग इसका डिटेल स्टडी करते हैं। सबसे पहले ये कहा गया कि प्रो, ProkaryoticCells का जो आउटर मेम्ब्रेन है वो हमारा Plasma membrane होगा। आप डायग्राम में देख रहे होंगे कि आउटर मेम्ब्रेन के पास दो स्ट्रक्चर बनी हुई हैं, एक इनर और दूसरी हमारी आउटर। मीन्स दो लाइनिंग है, inner lining and the outer lining. जो हमारी इनर लाइनिंग है दिस इज द Plasma membrane, और जो हमारी आउटर लाइनिंग है दिस इज द सेल वॉल। मतलब क्या हुआ कि ProkaryoticCells के अंदर Plasma membrane के ऊपर एक और कवरिंग होंगी और उस कवरिंग का हम लोग नाम देते हैं इट इज द सेल वॉल। मीन्स कि प्रोटो, ProkaryoticCells में एक Plasma membrane होगा और Plasma membrane के ऊपर एक और लेयर होंगी जिसे हम लोग कहेंगे इट इज सेल वॉल। अब ये जो ProkaryoticCells हैं, इन सेल्स में सेल वॉल के ऊपर भी एक और कवरिंग होंगी, एक और कवरिंग होगी, और ये जो कवरिंग होंगी वो दो तरह की हो सकती हैं। ये हार्ड कवरिंग भी हो सकती हैं और ये सॉफ्ट कवरिंग भी हो सकती हैं। यदि ये कवरिंग हार्ड है तो हम इसे कहेंगे इट इज कैप्सूल, और यदि ये कवरिंग सॉफ्ट है, स्टिकी है, तो इसे हम लोग कहेंगे स्लाइम।
तो वैसा ProkaryoticCells जिसके ऊपर कैप्सूल्स की कवरिंग होंगी उसे हम लोग कहेंगे it is capsulated prokaryotic cells. Capsulated prokaryotic cells. तो हम लोगों ने क्या देखा कि ProkaryoticCells में जो cytoplasm होंगी, इस cytoplasm के ऊपर थ्री लेयर्स की कवरिंग होंगी। एक जो सबसे इनर लेयर होगा उससे हम लोग कहेंगे इट इज plasma membrane. जो सबसे आउटर कवरिंग होगा उससे हम लोग कहेंगे सेल वॉल, और उससे जो बाहर की कवरिंग होगी उससे हम लोग कहेंगे दैट इज द कैप्सूल और स्लाइम लेयर। तो इस तरह से कि इनकी जो कवरिंग है वो थ्री लेयर्स में होती है। अब हम लोग आते हैं cytoplasm में। तो cytoplasm के अंदर बहुत ज़्यादा ऑर्गेनेल्स नहीं पाई जाती हैं और यहाँ पर जो nucleus है वो nucleus भी एब्सेंट होगा, लेकिन यहाँ पे न्यूक्लियर मटेरियल पाई जाएंगी। न्यूक्लियर मटेरियल मतलब क्या हुआ कि जो nucleus होती हैं उस nucleus के अंदर जो मटेरियल होना चाहिए वो मटेरियल तो इस सेल के अंदर होंगी, लेकिन इस न्यूक्लियर मटेरियल के ऊपर कोई कवरिंग नहीं होगा। मतलब कि न्यूक्लियर मटेरियल cytoplasm से अलग नहीं होंगी, वो cytoplasm के अंदर ही न्यूक्लियर मटेरियल होगी विदाउट एनी nuclear membrane और न्यूक्लियर कवरिंग। और इस तरह से यहाँ पे ये nucleus एब्सेंट होगा। और वैसा nucleus जहाँ पे न्यूक्लियर मटेरियल के ऊपर कोई कवरिंग नहीं होंगी है, होती है, उसे हम लोग कहते हैं न्यूक्लॉइड्स। आगे हम लोग स्टडी करेंगे कि न्यूक्लॉइड्स क्या होता है। तो न्यूक्लॉइड्स क्या हो गया कि वैसा न्यूक्लियर मटेरियल जिसके ऊपर न्यूक्लियर कवरिंग नहीं है। तो हम लोगों ने अभी तक क्या स्टडी किया कि ProkaryoticCells के अंदर एक कवरिंग होगी, कवरिंग थ्री लेयर्ड होती है, उसके बाद cytoplasm होंगी और उस cytoplasm में डीएनए और आरएनए पाई जाएंगी जो कि न्यूक्लियर मटेरियल है, लेकिन उस डीएनए या आरएनए के ऊपर कोई nuclear membrane नहीं होगा और इसलिए हम इसे nucleus वर्ड ना कहकर एक नया टर्म यूज करते हैं, दैट इज द न्यूक्लॉइड्स। तो ये हमारा स्ट्रक्चर हो गया, that is the structure of the prokaryotic cells. अब इस डायग्राम में आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे कुछ आउटग्रोथ है, कुछ बाहर की तरफ एक थ्रेड सा कुछ बना हुआ है। ये जो थ्रेड्स हैं, इन थ्रेड्स का हम लोग नाम देते हैं इट इज फ्लैजेला और इट इज सीलिया। मीन्स कि ये फ्लैजेला भी नाम दे सकते हैं या इसे हम लोग सीलिया भी नाम दे सकते हैं। अब ये जो फ्लैजेला है और जो सीलिया है, इसका मेन पर्पस होगा कि ये ProkaryoticCells के मूवमेंट में, लिक्विड मीडिया के अंदर मूवमेंट में हेल्प करता है। तो this is the main structure of the prokaryotic cells. अब हम लोग एक एक का डिटेल स्टडी करने की कोशिश करते हैं।
सबसे पहले कहा गया कि इसके अंदर plasma membrane होता है। इस plasma membrane का मेन फंक्शन है कि कोई भी मटेरियल जो सेल के अंदर एंटर करना, बाहर से अंदर आ, आ रहा हो, फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड और from the inside to outside, कि सेल के बाहर से कोई मटेरियल सेल के अंदर एंटर कर रहा हो या सेल के अंदर का कोई मटेरियल सेल से बाहर जा रहा हो, तो इसकी जो कंट्रोलिंग है ये कंट्रोलिंग हमारी हो, होती है बाय द plasma membrane, कि plasma membrane इन चीज़ों को कंट्रोल करती है। That is the movement of materials from inside cell to outside cell and from the outside cell to inside cell. फिर ये कहा जा रहा है कि ये जो हमारी plasma membrane है, it is amphipathic bilayered membrane. Amphipathic bilayered membrane. Amphipathic bilayered membrane का मतलब क्या हुआ? देखिए यहाँ पर हम लोग वर्ड यूज करेंगे that is the bilayered membrane. इसका मतलब क्या हुआ कि जो plasma membrane है, जो हम लोग डायग्राम में सिंगल दिखाई दे रहा है कि एक कवरिंग है, एक्चुअल में वो plasma membrane दो लेयर्स के मिलने से बनती हैं। मींस plasma membrane के अंदर ही टू लेयर्स पाई जाती हैं और इसीलिए हम इस plasma membrane को कहेंगे it is a bilayered membrane. दूसरा वर्ड है यहाँ पे हम लोग यूज कर रहे हैं दैट इज द एम्फीफिलिक। एक वर्ड है एम्फीफिलिक या एम्फीपैथिक लिखा हुआ है, इसे हम लोग एम्फीपैथिक भी कह सकते हैं और दूसरा हम लोग एम्फीफिलिक भी कह सकते हैं। अब यहाँ पर इस एम्फीपैथिक या एम्फीफिलिक वर्ड का क्या मीनिंग है, देखिए यदि आप लोगों ने केमिस्ट्री में प्लस टू के अंदर जो केमिस्ट्री स्टडी किया है वहाँ पे आप हो सकता है कि आपने जरूर पढ़ा होगा एक वर्ड जिसे हम लोग कहते हैं it is the lipophilic. Lipophilic या हम लोग वर्ड यूज करते हैं हाइड्रोफिलिक, या हम लोग दूसरा वर्ड क्या यूज करते हैं हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक का क्या, अब लिपोफिलिक का क्या मतलब होता है? जहां भी वर्ड फिलिक है, इस फिलिक का मतलब होता है लविंग। दो वर्ड है, एक को कहते हैं फिलिक और दूसरा को कहते हैं फोबिया। दो वर्ड है फिलिक एंड फोबिया। जहां भी वर्ड फिलिक आए, इस फिलिक का मतलब क्या हुआ? लविंग। वो फिलिक का मतलब क्या होता है? लविंग। और दूसरा वर्ड है फोबिया। फोबिया का मतलब होता है हेट। यदि हम वर्ड यूज कर रहे हैं हाइड्रोफिलिक, इसका मतलब क्या हुआ कि वैसा सब्सटेंस जो वाटर लविंग है उसे हम लोग कहेंगे it is the hydrophilic substance. और वैसा सब्सटेंस जो वाटर के साथ मिक्स नहीं होती हैं, वाटर को रिपेल करती हैं, जैसे फैट हो गया, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, इट इज द हाइड्रोफोबिक। दो वर्ड हो गया, hydrophilic and hydrophobic, means water loving तो हाइड्रोफिलिक, वाटर हेटिंग तो इसे कहेंगे हाइड्रोफोबिक। और ठीक इसी तरह से यदि वो लिपिड लविंग है तो कहेंगे इट इज लिपोफिलिक, और यदि वो लिपिड हेटिंग, अ, मटेरियल है तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, इट इज द लिपोफोबिक। अब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि ये जो हमारा Plasma membrane है, ये Plasma membrane एम्फीपैथिक है, या हम कह सकते हैं it is amphiphilic in nature. अब फिलिक का मतलब हम लोग समझ गए कि लविंग। अब यहाँ पे एक नया वर्ड आ गया, that is the amphi, A M P H I. इस एम्फी का क्या मतलब है? जहां भी वर्ड एम्फी आए, कहीं भी वर्ड एम्फी आए, इसका मतलब होता है टू, टी डब्ल्यू ओ टू। जैसे मान लीजिए कोई animal है, वो animal वाटर में भी सर्वाइव कर पा रहा है और लैंड पे भी सर्वाइव कर रहा है, तो उसे हम लोग कहते हैं these are the amphibia. Amphibia means कि वो दोनों जगह पे सर्वाइव कर जा रहा है। तो उसी तरह से यहाँ वर्ड क्या है, एम्फीपैथिक या एम्फीफिलिक। एम्फीफिलिक मतलब जो दो अपोजिट चीज़ों को एक साथ लव करे, एक साथ उसको अट्रैक्ट करे, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, एम्फीफिलिक। मीन्स ये एक ऐसा लेयर है जो वाटर को भी अट्रैक्ट करेगा और इसके साथ साथ वो लिपिड को भी अट्रैक्ट करेगा। मीन्स ये वाटर का भी बना होगा और ये लिपिड का भी बना होगा। ये हम और सिंप्लीफाई करें तो कहेंगे ये हाइड्रोफिलिक मटेरियल भी बनी होंगी और इसके अंदर लिपोफिलिक मटेरियल भी पाई जाएंगी। और इस तरह से एक लेयर इसका हाइड्रोफिलिक लेयर होगा और दूसरा लेयर इसका लिपोफिलिक लेयर होगा। तब हम इसका नाम देते हैं इट इज द एम्फीफिलिक और एम्फीपैथिक। मतलब क्या हुआ कि Plasma membrane एक ऐसा स्ट्रक्चर होगा, एक ऐसा बाईलेयर्ड होगा जिसके अंदर एक लेयर हाइड्रोफिलिक होगी और दूसरी लेयर जो होगी वो लिपोफिलिक होगी, और इसलिए हम लोग इसे क्या कहेंगे, it is the amphiphilic bilayered membrane. इस एम्फीफिलिक बाईलेयर्ड मेम्ब्रेन का डिटेल स्टडी हम लोग करेंगे EukaryoticCells में। जब हम EukaryoticCells स्टडी करेंगे वहां पे हम लोग जानेंगे कि क्यों एक ही, एक ही लेयर है, एक ही मेम्ब्रेन है, लेकिन वो हाइड्रोफिलिक भी है और वो लिपोफिलिक भी है। इसका क्या रीज़न है, उसका रीज़न हम लोग स्टडी करेंगे during the study of the eukaryotic cells. अब हम लोगों ने जान लिया कि, अ, जो सेल है, Prokaryotic Cell है, उसके अंदर Plasma membrane है जिसका मेन फंक्शन है to control movement of material, that is from the inside cell to outside cell and that is from the outside cell to inside cell, and it is amphiphilic bilayered membrane. Nature by nature it is the amphiphilic in nature.
दूसरा हमारा जो उसके जस्ट plasma membrane के ऊपर जो दूसरा लेयर है उसका नाम दिया गया it is the cell wall. अब सेल वॉल के बारे में कहा जा रहा है कि cell wall is a thick rigid structure की एक थिक है और रिजिड मतलब हार्ड स्ट्रक्चर है जो plasma membrane को कवर करता है, जो plasma membrane के ऊपर पाया जाता है, जो plasma membrane को सराउंड करता है। ये जो सेल वॉल है वो तीन तरह के केमिकल का बना होगा। एक कहेंगे लिपिड, दूसरा कहेंगे protein और तीसरा हम लोग कहेंगे पॉलीसैकेराइड्स। लिपिड क्या होता है आप लोगों को मालूम है, लिपिड मीन्स फैट। protein क्या होता है ये भी आप लोगों को मालूम है। हो सकता है एक नया वर्ड आ गया आपके लिए, that is the polysaccharides. Polysaccharides क्या हो गया? Actually it is a carbohydrate, कि यह एक कार्बोहाइड्रेट है और हम सभी को मालूम है कि कार्बोहाइड्रेट किसका बना होता है, तो इसके अंदर सुक्रोज या शुगर पाई जाती है। जब कोई भी ऐसा केमिकल जिसके अंदर बहुत सारे सैकराइड्स पाई जाएंगे तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, इट इज पॉलीसैकेराइड्स। मतलब क्या हुआ कि सेल वॉल के अंदर लिपिड भी पाई जाएगी, protein भी पाई जाएगी और कार्बोहाइड्रेट भी पाई जाएगी, और ये तीनों मिलकर एक रिजिड वॉल का फॉर्मेशन करेंगे जो plasma membrane के ऊपर पाई जाएगी, और उस रिजिड वॉल का हम लोग नाम क्या देते हैं कि it is a cell wall. अब ये जो सेल वॉल है, कहा जा रहा है कि सेल वॉल के ऊपर एक कोटिंग हो सकता है, may be coated with the capsule. यहाँ वर्ड क्या लिखा हुआ है, may be coated with capsule, means capsule हो भी सकता है और कैप्सूल नहीं भी हो सकता है। यदि उस सेल पे, सेल वॉल के ऊपर कैप्सूल पाया जाएगा तो उसे कहेंगे इट इज कैप्सुलेटेड सेल। और ये जो कैप्सुलेटेड सेल होती हैं, जो कैप्सूल होती हैं, ये पॉलीसैकेराइड्स की बनी होंगी और उसके साथ साथ थोड़ी बहुत मोनोसैकेराइड्स भी पाया जाता है। फिर क्या कहा जा रहा है कि ये जो पॉलीसैकेराइड्स हैं हमारी, जो कैप्सूल के अंदर जो पॉलीसैकेराइड्स हैं, वो पॉलीसैकेराइड्स अटैच्ड होते हैं फॉस्फोलिपिड्स के, जो सेल वॉल है कि सेल वॉल के फॉस्फोलिपिड के साथ अटैच्ड होते हैं। फॉस्फोलिपिड क्या हुआ, हम लोगों ने स्टडी किया शुरू में कि जो सेल वॉल है वो लिपिड की बनी होंगी। यदि उस लिपिड के साथ फास्फोरस भी अटैच्ड है तब उस कंपाउंड को हम क्या नाम देते हैं, इट इज ए फॉस्फोलिपिड। तो ये जो पॉलीसैकेराइड, जो कैप्सूल की जो पॉलीसैकेराइड होगी वो अटैच्ड होगी किसके साथ, तो सेल के फॉस्फोलिपिड के साथ, सेल वॉल के फॉस्फोलिपिड के साथ। तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि सेल वॉल का स्ट्रक्चर कैसा होता है, कैप्सूल का स्ट्रक्चर कैसा होगा। उसके बाद जो तीसरा पार्ट है जो सेकेंड पार्ट है दैट इज द न्यूक्लियोटाइड्स। यहाँ वर्ड लिखा हुआ है nucleotides, actually it is not nucleotide, it is the nucleoids, N U C L O I D E. और न्यूक्लियोइड का मतलब क्या हुआ कि वैसा nucleus जिसके अंदर न्यूक्लियर मटेरियल तो है लेकिन उसके ऊपर कोई भी nuclear membrane नहीं है, तब हम उस nucleus का कहते हैं इट इज द न्यूक्लियोइड। और इस न्यूक्लियोइड में मेनली डीएनए पाई जाती हैं। और हम लोगों को मालूम है डीएनए क्या है, वो हमारी जीन्स है, हमारी क्रोमोसोम्स के अंदर पाई जाएंगी, जो किसी भी चीज़ के कैरेक्टरिस्टिक्स को कंट्रोल करती हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स को डिसाइड करती हैं। तो हम लोग क्या जान लिया कि ProkaryoticCells में आउटर लेयर है, जो आउटर लेयर थ्री लेयर्स की बनी होंगी। एक हो गया हमारा plasma membrane, दूसरा हो गया सेल वॉल और तीसरा हो गया कैप्सूल और स्लाइम लेयर। और इसके सेंटर में न्यूक्लियर मटेरियल है जिसका हम नाम दे रहे हैं इट इज द न्यूक्लियोइड्स। अब जो plasma membrane है उस plasma membrane के नीचे या, या उस plasma membrane के अंदर कुछ लिक्विड मटेरियल पाई जाती हैं, जिस लिक्विड मटेरियल को हम लोग कहते हैं इट इज द cytoplasm. Cytoplasm क्या होता है उसको हम लोगों ने पिछली क्लास में स्टडी कर लिया था, इसलिए आज हम उसका डिटेल स्टडी नहीं करेंगे। सिर्फ इतना जानेंगे कि plasma membrane के अंदर एक लिक्विड मटेरियल होगी और उस लिक्विड मटेरियल को हम नाम देते हैं इट इज द cytoplasm. इस cytoplasm अब हम लोग जान लिया तीन पार्ट हो गई, एक तो आउटर कवरिंग हो गई, दूसरा न्यूक्लियोइड हो गया और तीसरा क्या हो गया हमारा दैट इज द cytoplasm. चौथा कहा जा रहा है कि इसके अंदर फ्लैजेला पाई जाती हैं। जो फ्लैजेला है it is a thread like structure, कि वो जो Bacterial cells होंगी उसमें एक फ्लैजेला भी पाई जाएंगी और उस फ्लैजेला को हम क्या कहें, it is a thread like structure जो ProkaryoticCells के आउटर सरफेस पे पाया जाता है। और इसका मेन फंक्शन होता है for, uh, regarding the rapid movement of the cells, की cells का रैपिड मूवमेंट हो, मीन्स ये फ्लैजेला जब मूव करेगा तो जो cells होंगी लिक्विड मीडियम में एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक वो उसकी ट्रांसपोर्टेशन होगी, उसकी मूवमेंट होगी, उसका डिस्प्लेसमेंट होगा from the one place to another place. तो हम लोगों ने ये जान लिया कि क्या-क्या स्ट्रक्चर है और इस तरह से हमारा ये टॉपिक आज कंप्लीट हुआ, what is the structure of the prokaryotic cells. आज इसे हम लोग यहीं पे बंद करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग ये जानेंगे कि ProkaryoticCells और EukaryoticCells में क्या डिफरेंस है, और उसके बाद जो लास्ट क्लास होगा उसमें हम लोग स्टडी करेंगे about the structure of the eukaryotic cells. तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि मैं इस टॉपिक को समझाने में कामयाब रहा हूँगा, आपको ये सारी टॉपिक क्लियर हो गई होंगी, समझ में आ गई होंगी। यदि कहीं पे कोई आपको डाउट है, कोई ऑब्जेक्शन है, तो आप ऑब्जेक्शन मीन्स कि कोई क्वेरी है, तो आप कमेंट बॉक्स में उस क्वेरी को जरूर लिखें।
मैं ये महसूस करता हूँ कि आप अपनी तरफ से कोई कमेंट नहीं लिख रहे हैं और इसका मतलब हुआ कि या तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है या आपको सब कुछ समझ में आ गया। तो मुझे ऐसा लगता है कि बीइंग अ स्टूडेंट ऐसा पॉसिबल नहीं है कि हर चीज़ आपको एक क्लास में समझ में आ गया हो या आपके अंदर कोई डाउट ना हो। तो अपना डाउट ज़रूर लिखें। यदि आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो सजेशन भी लिखें ताकि मैं अपने आप को और कुछ इम्प्रूव कर सकूं और आपको और ज़्यादा बेनिफिट मिल सके। Thank you very much for viewing this video. Thanks a lot.